हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं suji ka halva. सूजी का हलवा आपने काफ़ी तरीके से खाया होगा, काफ़ी तरीके से बनाया होगा, लेकिन आज हम एक अलग ही नया ही तरीका बना रहे हैं। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं दूध। तो हमें यहाँ पर थोड़ा सा हल्का गुनगुना सा दूध लेना है। ये मैंने आधा केजी के करीब दूध ले लिया है। तो दूध आप जौन सा भी अपने घर में यूज़ लेते हैं वो ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर भैंस का दूध ले लिया है। तो दूध को हमें हल्का सा गुनगुना रखना है, ज़्यादा हमें गर्म नहीं करना है। तो अब इसमें ले लेते हैं हम 100 ग्राम के करीब सूजी। तो आप देख सकते हैं मैंने ये सूजी जो हमारे घर में नॉर्मल सूजी होती है वही सूजी ली है। मैं ही मोटी, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि हमें इसे दूध के अंदर ही डालना है। तो अभी आप देख सकते हैं फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच बेसन का। तो ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप इसमें सूजी के साथ ही बनाना चाहते हैं तो इसमें बेसन मत डालिए, लेकिन बेसन से क्या होगा, इसमें फ्लेवर अच्छा आएगा। और एक चम्मच मैंने यहाँ पर घी का डाल दिया है। तो घी आप यहाँ पर हमने देसी लिया है, लेकिन आप अगर इसकी जगह वनस्पति लेना चाहते हैं तो वनस्पति भी ले सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छा सा मिक्स कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं हमें बिल्कुल इसको एक लिक्विड तरीके से बनाना है, ना कि इसके अंदर हमें सूजी को फुलाना है, बिल्कुल लिक्विड तरीके से बनाना है। और इन सारी चीज़ों को अच्छा सा मिक्स कर देते हैं। अभी देख सकते हैं अब इसको मैंने अच्छा सा मिक्स कर दिया है। बेसन आप देख रहे हैं अभी क्योंकि दूध में डला है तो इसको हमें थोड़ी देर इसलिए छोड़ देते हैं ताकि अच्छा सा भीग जाए। और अभी मैं डाल देती हूँ इसके अंदर घी, और घी को हम अच्छा सा मेल्ट होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आप देख सकते हैं घी हमारा अच्छा सा मेल्ट हो चुका है। मिठाइयाँ काफ़ी तरह जो होती हैं देसी घी के अंदर ही अच्छी लगती हैं, लेकिन अगर आप इसको वनस्पति में बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। तो अभी हमारा घी अच्छा सा मेल्ट हो चुका है। अब इधर हमारा बैटर को भी देख लेते हैं कि बैटर में थोड़ा बहुत सूजी ने अपना फूल लिया तो थोड़ा बहुत इसमें थिकनेस आ सकती है, लेकिन वैसे आप देखिए एकदम लिक्विड तरीके का ही है क्योंकि हमने इसके अंदर दूध फुल डाला था। तो अब इस गीले बैटर को ही हम इस घी के अंदर डाल देंगे और अब घी के अंदर आप डालते ही आप देखेंगे कि बैटर हमारा थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया, लेकिन क्योंकि हमें इसको लगातार चलाते रहना है, इसको रोकना नहीं है बीच के अंदर, हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं जैसे दूध में डला ये गांठें सी बन गई हैं। तो इसको हम लगातार इस तरीके से चलाएंगे तो ये अपने आप ही लम्स वगैरह अपने आप ही इसमें मिल जाएंगे, घुल जाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैं इसको लगातार चलाते रहूँगी। इस वक्त हमें गैस का फ्लेम थोड़ा कम ही रखना है क्योंकि जो सूजी है वो अच्छी सी दूध के अंदर भीगी हुई है और दूध जो होता है वो तले पर लगने का डर रहता है, इसलिए गैस का फ्लेम कम रखेंगे और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे वीडियो बीच में। तो देखिए चलाते रहेंगे क्योंकि जो दूध है वो तले पर जिमता है और इससे जो हमारा हलवा है वो जल जाएगा, इसलिए आप उसको लगातार चलाते रहिए और इस तरीके से करते रहिए। अभी आप देख रहे हैं घी बिल्कुल भी सारा इसमें लिक्विड है, ऊपर है। अभी कुछ ही सेकंडों के बाद में आप देखेंगे घी सारा सूजी ने अच्छा सा ऑब्जर्व कर लेगी, घी का पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ चला गया। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि जो हमने ये दूध में सूजी को हलवा बनाया था वो किस तरीके से बना था। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा बनेगा। बनने के बाद में आप बता नहीं सकेंगे कि ये हलवा सूजी का है क्या। बहुत ही टेस्टी हलवा बनता है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिए और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो अभी आप देख सकते हैं धीरे धीरे सारा घी इस सूजी के अंदर अच्छा सा मिक्स हो गया है और सूजी भी अच्छी सी हमारी गाढ़ी गाढ़ी होनी स्टार्ट हो चुकी है। अभी ये देख सकते हैं, अभी आपको ये बैटर बिल्कुल गीला लग रहा है, लेकिन इस सूजी को हमें बिल्कुल दाना दाना बनाना है। तो इसको लिए हमें इसको लगातार चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे। बीच में हमें बिल्कुल भी पलटे को नहीं रोकना है, क्योंकि अभी इसके अंदर दूध डला है तो दूध है जो जैसे ही हम इसको छोड़ेंगे तो ये जाके तले में लग जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं सारा घी इस सूजी ने ऑब्जर्व कर लिया है। बिल्कुल इसमें अच्छा सा मिक्स होता जा रहा है, धीरे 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 सारा घी इसमें अच्छा सा मिक्स हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, रिलेटिव में मेरे चैनल को शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सूजी की जो थिकनेस है वो पहले से बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है और घी भी सारा इसके अंदर अच्छा सा मिक्स हो चुका है। आप देख सकते हैं बिल्कुल बढ़िया तरीके से पूरा घी इस सूजी ने ऑब्जर्व कर लिया, पता ही नहीं चल रहा है कि घी कहाँ गया। तो अभी आप देख सकते हैं पूरा घी इसने ऑब्जर्व कर लिया। अब इसको हमें लगातार चलाते रहना है जब तक पकाना है, जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए, इसमें हल्की खुशबू ना आनी स्टार्ट हो जाए और इस जो सूजी हमें अभी एक डो की तरह दिख रही है बिल्कुल एकदम दाने दाने तरीके से ना हो जाए। इसको हमें लगाते चलाते चलाते हमें 10 से 15 मिनट आराम से लग जाएंगी। तो इसको हमें लगातार चलाते रहना है और इसके अंदर आप जो भी कुछ डालना चाहते हैं फ्लेवर के लिए, इलायची पाउडर जो भी आपको अच्छा लगे आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, फ़िलहाल तो मैं इसमें कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। अभी इसको हमें लगातार चलाते रहना है। तो अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल डो बन गया है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा डो बनकर तैयार हो चुका है और कढ़ाई में तो बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है क्योंकि इसमें सारा घी अच्छा सा मिक्स कर लिया। अभी आप देख सकते हैं जैसे जैसे ये पकेगा इसमें घी रिलीज हो जाएगा। अब मैंने इसमें थोड़े से इलायची के दाने डाल दिए हैं, इससे अच्छा फ्लेवर आएगा। तो अभी आप देख सकते हैं सूजी ने कलर हल्का सा चेंज कर दिया है और इसके जो दाने से दाने से दाने से होने स्टार्ट हो चुके हैं। हमें इसी तरीके का हलवा बनाना है, तो इससे लगातार चलाते रहेंगे, ये बिल्कुल अलग हो जाएंगे, ये आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी सूजी के जो है, क्योंकि जैसे जैसे ये अपने आप भुनेगा तो दूध वो पूरा अच्छा सा इसमें मावे की तरह मिक्स हो जाएगा। और जो ये घी देखिए आप देख सकते हैं साइडों में इसने घी रिलीज कर दिया है। बस इसी तरीके से हमें इसे को चलाते रहना है और एकदम परफेक्ट हमारा suji ka halva बनकर तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा। तो ये देखिए जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो फ्रेंड्स, ये देखिए सूजी ने अच्छा सा मिक्स कर दिया। अब इसके लिए हमें बनाते हैं, इसमें हम चीनी नहीं डालेंगे, इसके लिए हम चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पानी ले लिया है और पानी के अंदर हमने जितनी हमारी सूजी ली थी उसकी क्वांटिटी में ही हमने इसमें चीनी ले ली है। एक कटोरी के करीब वज़न में करेंगे तो 100 ग्राम के करीब हमने चीनी तो सौ ग्राम के करीब हमने सूजी ली थी तो चीनी हम यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम के करीब लेंगे क्योंकि सूजी फीकी होती है तो इसके अंदर थोड़ी चीनी की मात्रा ज़्यादा ही लगेगी। तो अभी आप देख सकते हैं सूजी ने बिल्कुल अलग अलग आप देख सकते हैं छोटे छोटे से दाने से दाने से दाने अलग हो चुके हैं। बिल्कुल सूजी हमारी भुनकर तैयार हो चुकी है और इसमें खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है। अब इसमें जो हमने चाशनी बनाई थी वो चाशनी इसमें डाल देते हैं और चाशनी डालने के बाद में इसको अच्छा सा मिक्स करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं चाशनी डालने के बाद में ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे एक, एक इसमें मिक्स नहीं होगा। तो अभी आप देखेंगे ये एकदम से बढ़िया सा हमारा मिक्स हो चुका है और एकदम हलवा एकदम बढ़िया बनकर हमारा तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, अगर इस हलवे को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में एक कमेंट ज़रूर लिख कर बताइएगा कि आपको जो ये सूजी का हलवा है कैसा लगा। अभी आप देख सकते हैं घी पूरा रिलीज हो चुका है क्योंकि सूजी बढ़िया सी भून कर तैयार हो चुकी है, इसलिए पूरा घी इसने छोड़ दिया है। लेकिन जैसे ही हम इसमें ये जो चाशनी वाला पानी डालेंगे तो ये चीनी और घी अपने आप इसके साथ अच्छा सा मेल्ट हो जाएगा और एक हलवे का रूप ले लेगा। तो देख सकते हैं आप, इसको हमें मिलाते मिलाते काफ़ी टाइम हो चुका है और इसने एकदम बढ़िया सा हमारा हलवे का टेक्सचर ले लिया है और एकदम कितना स्मूथ सा हमारा हलवा तैयार हो चुका है। देखने में आपको ये आलू के हलवे जैसा लगेगा और खाने में इसका टेस्ट तो पता ही नहीं क्या कैसे, कि इसमें सूजी का टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा क्योंकि हमने इसको दूध के साथ बनाया। इसमें हम थोड़ा सा food कलर डालेंगे, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। अगर आप इसको ऐसा बनाना चाहते हैं तो ऐसा भी इसमें बना सकते हैं, लेकिन हल्का सा food कलर डालने से इसका कलर बहुत सुंदर आएगा। अगर आपके पास केसर है तो आप इसको चाशनी के अंदर थोड़े से दो तीन चार धागे केसर के डाल सकते हैं। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें food कलर भी डाल सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं हलवे का कलर, हलवे का टेक्सचर कितना सुंदर आ चुका है और आप देख रहे हैं पैन पूरा हलवा छोड़ रहा है, पता ही नहीं चल रहा कि इस कढ़ाई के अंदर हमने कुछ बनाया भी था क्या, क्योंकि इसमें कहीं पे भी कोई चीज़ नहीं लगी हुई है। बिल्कुल बढ़िया सा हमारा हलवा तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके का हलवा ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक और एक कमेंट ज़रूर लिख कर गइएगा। और अभी देखिए हलवे को हम अलग बर्तन में कर लेते हैं सर्व। और ये कुछ ही सामानों से बना है, ये सामान हमारे घर में मौजूद ही होते हैं, इसे हमें कोई वैसे बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। हलवा हमारा तैयार हो चुका है। मैं इसको एक अलग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। गार्निश के लिए हम यहाँ पर थोड़े से पिस्ता और बादाम डालेंगे, तो ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। अगर आपके पास हैं तो आप डाल दीजिए, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। बगैर इसके भी बहुत ही टेस्टी हलवा बनकर तैयार होगा। तो मैंने थोड़े से यहाँ पर बादाम और थोड़ा सा पिस्ता इसमें डाल दिए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट करना और मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।